नमस्कार, जय CLC.
नमस्कार, जय CLC. मैं समर चौधरी।
मैं नीलेश प्लानिया।
आज आपको जैसे पता है 12 मई 2024 को पूरे राजस्थान में STSE 2024 कंडक्ट हुई है। तो आज इस वीडियो के द्वारा हमारी टीम सीएचएस पूरे एक पेपर क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों का एक डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन आपके लिए लाई है, जिसमें आप पूरा डिटेल सॉल्यूशन देख सकते हैं और हमारी आंसर की से आप देख सकते हैं कि आपके इस एग्जाम में कितने नंबर बन रहे हैं।
जी।
जैसे कि बच्चों से और टीचर से बात हुई, इस बार का पेपर नो डाउट पिछली बार से थोड़ा आसान रहा है।
आसान रहा है।
दूसरी चीज़ ये भी है कि इस बार की जो स्ट्रेंथ है वो लास्ट ईयर से काफ़ी कम बैठी है, क्योंकि जनरली STSE नवंबर या दिसंबर में होता है, बट इस बार यही एग्जाम मई तक पोस्टपोन हो गई है।
दिसंबर में हो जाती है।
थोड़े कम बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, जिससे हमें लगता है कि जो लास्ट में एक जो मेन अपनी जिस चीज़ की लड़ाई जो कट ऑफ है टॉप ट्वेंटी में आने की, वो पिछली बार से थोड़ी कम आ सकती है, क्योंकि इस बार बच्चा कम बैठा है।
हाँ, टॉप ट्वेंटी। हाँ हाँ। जी।
बाकी अच्छा आसान पेपर रहा, बच्चों ने अच्छा परफॉर्म किया, जिसकी भी एक अच्छी एक अच्छी प्रैक्टिस थी, अच्छा उसने दो साल नाइन्थ और टेंथ में अच्छी प्रिपरेशन की है, उसके लिए पेपर बहुत आसान था।
उसके लिए आसान था सर।
उसको उसके लिए कोई सा एक, कोई भी ऐसा सवाल नहीं था जो उसको लगा कि मैंने कभी सॉल्व नहीं किया या मैंने मेरे कभी मॉड्यूल या शीट में कभी सवाल ना देखा हो।
हाँ नहीं सर, जो अपने माइनर्स लगे हुए थे, कई क्वेश्चंस डायरेक्ट वहाँ से क्वेश्चंस भी आए हैं। जैसे मैं पेपर सॉल्व कर रहा था, टीचर्स का भी कहना था कि सर ये ट्वेल्थ के जो पेपर्स में आ रहे हैं इसमें मैथ का डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहा है, फिजिक्स के क्वेश्चंस भी आ रहे हैं, तो वो भी बच्चों को, अपने वाले बच्चों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिला है सर।
तो बाकी आप, आप और कुछ आप अपने व्यूअर्स को बोलना हो?
उसमें सर ये है कि जो एज यूजुअल एज हमेशा की तरह STSE के अंदर नाइन्थ और टेंथ का जो रेशियो रहता है वो भी इस बार वो कर रहा है, फोर्टी परसेंट नाइन्थ का, सिक्सटी परसेंट टेंथ का। पेपर का लेवल जैसे आपने बताया है टीम सीएचएस के साथ डिस्कस करते हुए कि पेपर का लेवल लास्ट ईयर के कंपैरिजन में बहुत ईजी था, बट नंबर्स ऑफ स्टूडेंट भी बहुत कम बैठे थे, तो नो डाउट कि मेरिट जो है वो थोड़ी सी कम ही रहेगी। और देखते हैं अब क्या रहता है क्या नहीं रहता है।
और जो भी अभिभावक इस वीडियो को देख रहे हैं उनको मैं बताना चाहूंगा कि CLC पिछले 29 साल से NEET और JEE में एकदम पैरेलल काम कर रही है और पैरेलल रिजल्ट निकाल रही है, जिसका एक बहुत अच्छा एग्जांपल हमारे इस साल का रिजल्ट है JEE मेंस का, जहां पिछले साल अट्ठानवे परसेंटाइल से ऊपर हमारे 17 बच्चे थे, इस बार हमारे लगभग 4 गुना बढ़कर वो बच्चे 64 पर हो गए।
चौसठ हो गए।
दूसरा, अभी जो NEET का एग्जाम हुआ है 5 मई को, जो एक्सपेक्टेड की है उसके अकॉर्डिंग CLC का लगभग 43 बच्चा 700 प्लस से ऊपर स्कोर कर रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी संख्या है। लास्ट ईयर की संख्या हमारी 2 पे थी, जो 2 से लगभग 20 गुना से भी ज्यादा होकर 43 पर आ गया है।
और ये तो क्लासरूम के बच्चे हैं सर।
ये और ये सिर्फ हमारे SIKAR क्लासरूम के बच्चे हैं। तो अगर आप अपने बच्चे के लिए एक बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म की सर्च पर हैं फॉर NEET और JEE या NDA की प्रिपरेशन के लिए, तो आप जरूर CLC आएं, CLC विजिट करें। CLC अपनी ब्रांचेस SIKAR, जयपुर, अलवर और बीकानेर विजिट करें और वहां जाके डिफरेंस पाएं कि CLC और बाकी coaching institutes में क्या फर्क है।
और सर CLC स्कूल विंग्स में भी है।
और बिल्कुल CLC स्कूल विंग्स में भी है। बहुत पेरेंट्स हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जिनके बच्चे अभी छोटे हैं, जिनको अपने बच्चे के लिए अच्छी स्कूलिंग के लिए तलाश में है, तो अगर आप अपने बच्चे के लिए अच्छा सीबीएसई स्कूल के लिए सर्च में है, तो आप CLC का जो CLC इंटरनेशनल स्कूल है जो चेलासी में है, एक चालीस बीघा में फैला हुआ सुंदर सा कैंपस है, आप वहां जाएं, विजिट करें।
और अगर आप आरबीसी स्कूल की तलाश के अंदर हैं तो आपके पास है केवीएम, जो छठी से लेके बारहवीं तक अपने बैचेज रन करती है। इलेवेंथ ट्वेल्थ के अंदर उसके पास स्ट्रीम है, आर्ट्स है, एग्रीकल्चर है और साइंस स्ट्रीम है। और अगर आप बच्चे को चाहते हैं कि सिक्स क्लास से ही उस बच्चे का एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट देना चाह रहे हैं, उस बच्चे का बेस तैयार करना चाह रहे हैं, तो आपके पास ऑप्शन है C H S, C L C high school. और इस बार समर सर NDA का रिजल्ट आया है जिसके अंदर तैंतालीस बच्चे अपने क्लासरूम के बच्चे एग्जाम में बैठे थे, जिनमें से आठ बच्चे हैं जो प्योर NDA विंग से रिटर्न क्वालिफाई हैं।
हाँ बिल्कुल,
वैसे तो अपने पंद्रह बच्चे हैं, लेकिन सात अपने JEE विंग से हैं और आठ अपने NDA विंग से हैं।
NDA विंग से, बिल्कुल। तो जो भी पेरेंट्स और बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं वो CLC आए, विजिट करें। CLC हर थर्सडे का अपना नया बैच ओपन करती है, तो आप आए और CLC विजिट करें। जय CLC।
जय CLC।
So very good afternoon to all my dear students. Welcome to the CLC platform. STC का पेपर तो हो गया है। सो टेंथ की LCT के इंग्लिश का पेपर 802 जिसका कोड। तो let's do the solution of the paper. Okay, तो शुरू करें। फर्स्ट क्वेश्चन है, he and I, he and I plural were playing. Answer is 3, एक का तीन। ब्रेड एंड बटर, तो ये दोनों को एंड से जोड़ने के बाद प्लूरल नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि they combine to give one single unit. Means bread and butter is, यहाँ पे इज है first option, is his only food, दो का एक। Sanskrit as well as Arabic, as well as के दो विषयों को अगर जोड़ा जाए तो पहले विषय के आधार पर वर्ब लिखा जाता है, तो करेक्ट आंसर होंगे दो, तीन का number 2। Sanskrit as well as Arabic is, Arabic is taught in this school. Number 4, neither you nor he, neither nor से जब दो विषयों को जोड़ा जाता है तो सेकंड सब्जेक्ट के आधार पर वर्ब लिखा जाता है। तो इसका मतलब होता है कि ही के बाद सिंगुलर वर्ब चाहिए, तो correct answer is 4। Neither you nor he is to blame, answer is 4, चार का। Number 5, he reached here at 5 o'clock, fixed time 5 o'clock at.
Put this picture on the wall. Number 2, 6 का. I have read this news in the, in the Indian Express. 7 का 3. Number 8, Ramu is very poor, yet he is an honest man. तो आंसर 8 का 1. Number 9, when I reached home, my son, when I reached home, past indefinite है, तो my son was sleeping. 9 का 4. Number 10, he is sleeping at this moment. Number 2, Ram is sleeping at this moment. 10 का 2. 11 का सीता always मदद करती है, helps the poor. 11 का 1. 12, Ram told me that he had been living in Jaipur since 2012. तो करेक्ट आंसर होंगे 12 का 3. The train had left before I reached the station. तो 13 का होंगे 2. Once there was a king. Once there was a king. 14 का 2. There is little milk in the glass. We cannot make a cup of tea. Number 4. 15 का number 4. I have a few books on art. I have a few books on art. 16 का 1. 17 का he is making a picture. 17 का 2. 18. Farmer is cutting the tree. Number 1. Farmer is cutting the tree. जबकि ये farmer नहीं, ये तो टाइपिंग एरर है। बेसिकली ये farmer नहीं फार्मर होना चाहिए था, F A R, बट वो ओरिजिनल पेपर में ही फार्मर लिखा हुआ है, so I can not ignore that. तो let it be farmer, but actually it should be farmer. Farmer is cutting the tree. 18 का 1.
19, the teacher said to the student the earth revolves on its axis, universal truth. तो ये ऑन इट्स एक्सिस, ये जो यूनिवर्सल ट्रूथ को यूज किया है, इसे दे दिया है यूनिवर्सल ट्रूथ, तो इसे और इजी कर दिया कि इसको चेंज करने की और ज़रूरत नहीं है। तो करेक्ट आंसर होंगे the earth, that the earth revolves on its axis, तो आंसर इज 3, 19 का 3। 20 का Mohan said to me what are you doing, तो इसको जब हम इनडायरेक्ट करेंगे तो कॉमा का सेट बन जाएंगे आस्क्ड, व्हाट से जोड़ा जाएगा, यू मी के अनुसार आई बनेगा और are doing was good doing बनेगा। तो करेक्ट आंसर होंगे 20 का 1 correct answer. They have built a house, passive करने के लिए कहा है तो बनेगा a house has been built, a house has been built by them लिखना जरूरी नहीं है, तो a house has been built is the right option to go for. Okay, next, I wrote a book, a book was written by me, a book was written by me, 22 का 1। I am right, तो एम से क्या है, किया है, तो इसका क्वेश्चन टैग भी एम से ही बनेंगे और इस तरफ असर्टिव है तो इस तरफ नेगेटिव बनेंगे, तो करेक्ट आंसर होंगे एम एंड आई। 23 का 1। यू आर इन बिजी, तो फिर वही है आर है, तो इस तरफ भी आर ही रहेंगे but in the assertive sense, क्योंकि इस तरफ नेगेटिव सेंस है, तो करेक्ट आंसर होंगे 4, are you. 20, you are in busy, are you, तो करेक्ट आंसर 24 का होंगे 4। द ऑपोजिट वर्ड ऑफ रिमेंबर, याद करने का ऑपोजिट होता है भूल जाना, विच मीन्स फॉरगेट। 25 का हो गया 3। 26 का the opposite of the word perish, perish का मतलब होता है टू डाई, टू डिके, खत्म करना, विनाश करना, तो इसका ऑपोजिट होता है बच पाना, जूझना, तो करेक्ट आंसर इज 4। 26 का सर्वाइव, पेरिश का ऑपोजिट होंगे सर्वाइव। लॉयल्टी का मीनिंग होता है किसी के प्रति समर्पण होना, विच मीन्स डिवोशन, तो करेक्ट आंसर इज 1।
28, we should make a pin cushion for a gift out of a beautiful piece of, यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे yellow silk, because the story the little girl इसी चीज से डील की हुई है। So that is the reason 28 का करेक्ट आंसर होंगे 3, yellow silk. 29, APJ Abdul Kalam's father was, तो माई चाइल्डहुड में ये चीज़ क्लियर है, वैसे भी हम जानते भी है, तो उनका नाम है Zainul Abidin. That means twenty, uh, answer is 29 का 4। तो 30 का आंसर है who has written the lesson the fun they had? It is none other than Isaac Asimov. The fun they had, Isaac Asimov. 30 का answer is 3. It was the festival of, तो ये फेस्टिवल ऑफ कौन से द लॉस्ट चाइल्ड से लिया हुआ है, तो करेक्ट आंसर होंगे spring. It was the festival of spring. 31 का 4. Toto was a pretty adventure of Toto. तो इस टोटो का story is based on a monkey. So Toto was a pretty monkey. Correct answer होंगे 32 का 3. Which season has been described in the lesson The Last Leaf? It was the last leaf. तो you can think about जो पतझड़ का मौसम जहाँ पे पत्ते झड़ने का समय होता है. So the best option to go for is 1. 33 का 1, autumn. On which day Nelson Mandela took oath as the president of South Africa? तो ये Long Walk to Freedom में खास तौर पे बता दिया था 10th May 1994. So the correct answer is 3, 34 का 3, 10th May. A poem, A Tiger in the Zoo, is written by none other than Leslie Norris. Correct answer 35 का 2. The baker or bread seller of those days had a peculiar dress known as, और ये Glimpses of India से पूछा है, the answer is kabai. तो जो ड्रेस वो लोग पहनते थे उसे कबाई कहते हैं। 36 का 3. The trees inside are moving out into the, तो ये the trees poem से उठाया है। The correct answer is 4, forest.
38, which word means similar to thief? It is none other than a burglar. The correct answer is 1, 38 का. Everyone thought that Horace Danby was a good and honest citizen. The 39 का correct answer is 2, और ये उठाया a question of trust से। Whose necklace was lost by Madame Loisel? तो Madame Loisel is basically Matilda Loisel. तो Matilda Loisel ने किसी से उधार लिया था वो नेकलेस ली थी उन्होंने, and that was Jean Forestier. तो जीना फॉरेस्टियर में से जीना वर्ड तो है नहीं, तो we must go along with the name of Madame Forestiers. The correct answer is 40 का 1. So that is the end of all the 40 questions of the 10th level, uh, code number 802 STSE today. Thank you and have a nice day. Take care. Bye.
नमस्कार विद्यार्थियों, मैं धर्मेंद्र चौधरी, टीम हिंदी। आज जो STSE का पेपर लगा था 10th क्लास का, उसका सॉल्यूशन करेंगे, जिसमें टोटल 40 क्वेश्चन थे। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से भाववाचक संज्ञा क्या है? भाववाचक संज्ञा पूछ रहा है तो उसमें भाववाचक संज्ञा है भक्ति। सेकंड, निम्नलिखित शब्दों में से जातिवाचक संज्ञा है, मतलब क्या पूछ रहा है? जातिवाचक। जातिवाचक संज्ञा किसमें है? ईश्वर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो सोएगा सो खोएगा, इसमें पूछ रहा है वाक्य में सर्वनाम का प्रकार, तो इसमें जो सोएगा सो खोएगा, इसमें सर्वनाम है संबंधवाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषवाचक सर्वनाम के प्रकार। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन प्रकार होते हैं, उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम और अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। तो कितने प्रकार हो गए? तीन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण है। विशेषण पूछ रहा है धार्मिक, इसमें है विशेषण। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से संकेतवाचक विशेषण समूह है, मतलब संकेतवाचक विशेषण का समूह है पूछ रहा है, तो इसमें है इस, उस, यह, वह। नेक्स्ट, जब कर्ता एक क्रिया समाप्त करके उसी क्षण दूसरी क्रिया में प्रवृत्त होता है तो पहली क्रिया क्या कहलाती है? एक क्रिया पूरी करके दूसरी क्रिया में, तो पहली जो क्रिया होती है वो होती है पूर्वकालिक क्रिया। तो सातवें में कौन सा हो गया? पहला पूर्वकालिक क्रिया। नेक्स्ट है, श्यामा पुस्तक पढ़ रही है, उपयुक्त वाक्य में क्रिया है, मतलब इसमें अगला पूछ रहा है कि जो श्यामा पुस्तक पढ़ रही है इसमें कौन सी क्रिया है, तो इसमें हो जाएगी वर्तमानकालिक क्रिया। नेक्स्ट, मनुष्य को अपने भीतर देखना चाहिए, उपयुक्त पद, उपयुक्त जो ये शब्द लिखा है भीतर, इसको अंडरलाइन रेखांकित कर रखा है। संबंध बोधक अव्यय की किस भेद का उदाहरण है? इसमें संबंध बोधक भेद का उदाहरण पूछ रहा है, किस भेद का उदाहरण है, तो यह है स्थानवाचक।
नेक्स्ट, आंधी आई और पानी बरसा, दिए गए वाक्य के रेखांकित पद में अव्यय का प्रकार है। आंधी आई और पानी बरसा, इसमें क्या पूछ रहा है अगला? और शब्द दिया गया है, पानी बरसा, दिए गए वाक्य में रेखांकित में अव्यय पूछ रहा है, तो अव्यय कौन सा हो जाएगा? समुच्चय बोधक अव्यय। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से प्रत्ययुक्त शब्द है। क्या पूछ रहा है कि कौन से शब्द में प्रत्यय जुड़ा हुआ है, तो इसमें हो जाएगा झुल्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन, खटोला शब्द में प्रत्यय, खटोला शब्द में प्रत्यय पूछ रहा है तो इसमें प्रत्यय हो जाएगा ओला। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से उपसर्ग युक्त शब्द है, कि ऐसा कौन सा शब्द है जिसमें उपसर्ग लगा हुआ है, तो उपसर्ग किसमें लगा हुआ है? निडर, नि उपसर्ग। नेक्स्ट, परिवर्तन शब्द में उपसर्ग है, परिवर्तन में अगला उपसर्ग पूछ रहा है तो इसमें है परि उपसर्ग। नेक्स्ट, माता शब्द का पर्यायवाची है, माता का क्या पूछ रहा है? पर्यायवाची, तो इसमें हो जाएगा धात्री। नेक्स्ट, इंद्र शब्द का पर्यायवाची शब्द है, इंद्र का क्या पूछ रहा है अगला? पर्यायवाची शब्द पूछ रहा है इंद्र का, तो इंद्र का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा वासव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिमिर शब्द का विलोम है, तिमिर, तिमिर का क्या पूछ रहा है? विलोम शब्द पूछ रहा है, तो तिमिर का हो जाएगा प्रकाश। नेक्स्ट, बहिरंग शब्द का विलोम, बहिर का उल्टा क्या पूछता है? बहिरंग, और इसका उल्टा हो जाएगा अंतरंग, तीसरा। नेक्स्ट, उधार और उदार श्रुति भिन्नार्थक शब्द युग्म का सही विकल्प है, इनका समश्रुति भिन्नार्थक पूछ रहा है तो इसका हो जाएगा ऋण और मुक्ति, उधार का हो जाएगा ऋण, उदार का हो जाएगा मुक्ति। नेक्स्ट, अवस्था आयु, इसका भी श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द पूछ रहा है, अवस्था का और आयु का, तो इसका हो जाएगा आयु का एक भाग और संपूर्ण उम्र। नेक्स्ट, महोत्सव शब्द में संधि का प्रकार है, महोत्सव में अगला क्या पूछ रहा है? संधि पूछ रहा है, तो महोत्सव में संधि हो जाएगी गुण है, महा प्लस उत्सव। नेक्स्ट, किम प्लस चित संधि विच्छेद का सही शब्द है। किम प्लस चित में पूछ रहा है कि संधि जो विच्छेद किया हुआ है इसका संधि क्या होता है, तो इसका संधि हो जाएगा किंचित। नेक्स्ट, अनिवती शब्द का सही संधि विच्छेद है, इसमें पूछ रहा है संधि विच्छेद, ऊपर वाले में संधि पूछ रहा था, इसमें संधि विच्छेद पूछ रहा है, तो इसका हो जाएगा अनुवृत्ति का अनु प्लस इति। नेक्स्ट, निम्नलिखित सामासिक पदों में कर्मधारय समास का उदाहरण है, इसमें क्या पूछ रहा है? कर्मधारय समास, तो कर्मधारय समास है मृगनयनी। नेक्स्ट, देश निकाला शब्द का समास विग्रह है। देश निकाला शब्द का समास विग्रह करना है तो देश निकाला शब्द का समास विग्रह हो जाएगा देश से निकाला। नेक्स्ट, रहा खर्च सामासिक पद में समास है। रहा खर्च इसमें सामासिक पद हो जाएगा तत्पुरुष समास। नेक्स्ट, सरल वाक्य के लिए सही कथन, मतलब सरल वाक्य का सही कथन कौन सा है जो सरल वाक्य के लिए परफेक्ट है। पहला है सरल वाक्य में एक से अधिक प्रधान उपवाक्य होते हैं, नहीं होता है। सरल वाक्य में दो उद्देश्य दो विधेय होते हैं, नहीं होते हैं। सरल वाक्य में मुख्य उपवाक्य एक ही रहता है पर आश्रित उपवाक्य एक से अधिक होते हैं, नहीं होता है। सरल वाक्य में क्या होता है, एक उद्देश्य होता है और एक ही विधेय होता है, सरल वाक्य होता है। नेक्स्ट, सबने आपकी बहुत प्रतीक्षा की पर आप नहीं आए। इसमें पूछ रहा अगला कि उपयुक्त वाक्य में कर्ता क्या है, कि सबने आपकी प्रतीक्षा की लेकिन आप नहीं आए। इसमें अगला पूछ रहा है कि इसमें कर्ता क्या है, तो कर्ता हो जाएगा आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्त योजना बनाना अर्थ को प्रकट करने वाला मुहावरा है। कि गुप्त योजना बनाना अर्थ कौन सा मुहावरा प्रकट करता है, खिचड़ी पकाना। सेकंड। नेक्स्ट, लोहा लेना मुहावरे का अर्थ है। लोहा लेना का मुहावरे का अर्थ होता है मुकाबला करना। नेक्स्ट, बिना परिश्रम दूसरों के सहारे जीने का निरर्थक प्रयास करना अर्थ को प्रकट करने वाली लोकोक्ति है। क्या पूछ रहा है, बिना परिश्रम के दूसरों को दूसरों के सहारे जीने का निरर्थक प्रयास करना, तो इसका हो जाएगा उधार का खाना फूस का तापना। नेक्स्ट, जो गुड़ खाए सो कान छिदाए, जो गुड़ खाए सो कान छिदाए, इस लोकोक्ति का अर्थ, इसका मतलब लोकोक्ति का अर्थ पूछ रहा है, तो इसका हो जाएगा लाभ के लालच के कारण कष्ट सहना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अच्छे पत्र में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता होती है? जो एक पत्र अच्छा होता है उसकी सबसे बड़ी विशेषता कौन सी होती है? पत्र में स्पष्टता होती है और क्रमबद्धता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निमंत्रण पत्र पत्रों के कौन से प्रकार में आते हैं? जो निमंत्रण पत्र होते हैं वो पत्रों के कौन से प्रकार में आते हैं? ये आ जाएंगे व्यक्तिगत पत्र में। नेक्स्ट, अब हैं जो पैंतीस चालीस क्वेश्चन, ये पठित पात्रों के आधार पर हैं, बुक से हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय द्वारा लिखित उपन्यास, इसके द्वारा लिखा गया उपन्यास है नदी के द्वीप। नेक्स्ट है, हारिल अपने साथ सदैव रखता है। हारिल पक्षी अपने साथ क्या रखता है? पैरों में हमेशा लकड़ी को पकड़े हुए रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंदत आनंद कौशल्यान ने अपना सारा जीवन समर्पित कर दिया। बौद्ध धर्म की प्रचार प्रसार के लिए अपना पूरा जीवन है वो समर्पित कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कुत्ता और एक मैना नामक रचना के लेखक, इसके लेखक थे हजारी प्रसाद द्विवेदी। नेक्स्ट, माँ ने कौन सी दिशा में पैर करके सोने से मना किया था? माँ ने दक्षिण दिशा में पैर करके सोने से मना किया था। नेक्स्ट, फणीश्वरनाथ रेणु को हाई स्कूल में प्रथम पुरस्कार किस विषय पर लेख लिखने पर मिला था? रेणु जी थे, उनको हाई स्कूल में प्रथम पुरस्कार कौन से विषय पर जो लेख लिखा था उस पर मिला था? उसमें था बाढ़। ये टेंथ क्लास के चालीस क्वेश्चन थे जिसका आपने सॉल्यूशन कर लिया है। धन्यवाद।
So, very good afternoon once again to the dear students. Welcome to the CLC platform. अब हम LCT 12th standard code number 902 का सोल्यूशन करते हैं, जो आज ही सुबह पेपर हुआ था। तो let's do the cloze test. तो क्लोज टेस्ट में पूछा है अर्ली एवरी मॉर्निंग 2 वीक्स दिखाई दे रहा है आपको, तो best option to go for is for number 4 1 का। Early every morning for 2 weeks my cousin Murad. उसके बाद 2 नंबर में एंड आई, तो फिर एक बार आते हैं early every morning for 2 weeks Murad and I took the horse out of the barn to the deserted vineyard. और उसके बाद नंबर 3 में देखो ऑप्शन है वेयर, नंबर 3 का आंसर होंगे 2। तो एक बार दोबारा रिपीट कर लेते हैं। तो early every morning for 2 weeks my cousin Murad and I took the horse off the barn to the deserted vineyard where, जहां we were hiding it and rode it. Every morning the horse when it was my turn, तो उसमें देखो 4 नंबर में 2 है, my turn, तो 4 का उत्तर होंगे 1, 2। तो एक बार दोबारा चले तो आ गया every morning the horse when it was my turn to ride alone leapt, leapt का मतलब छलांग लगाना, लिफ्ट। तो 5 में आते हैं, 5 में ओवर दिखाई देगा आपको, नंबर 3, 5 का 3 ओवर। तो फिर एक बार बैक करें तो इसमें हो जाएंगे leapt over grape vines and small trees and through, and through and threw it. 6 का थ्रू इट, 6 का हो गया इट, 1, नंबर 1 ऑप्शन 6 का इट। तो फाइनली क्या निकला, एक बार हम कंफर्म कर लेते हैं। Leaped over grapevines and small trees and threw it and ran away. तो करेक्ट आंसर इस प्रकार से हो गया, 1 का 4, 2 का 1, 3 का 2, 4 का 1, 5 का 3 और 6 का 1। तो let's go for the next question, question number 7। Apprentice का नियरेस्ट मीनिंग पूछा है, तो अप्रेंटिस का नियरेस्ट मीनिंग इज ट्रेनी, 7 का 2। कंपेल्ड का मतलब होता है मजबूर करना, तो इसीलिए उसका नियरेस्ट मीनिंग होंगे फोर्स्ड, नंबर 2, 8 का 2। स्टेल का ऑपोजिट वर्ड पूछा है, स्टेल का मतलब सड़ा हुआ या तो वेस्ट, जो वेस्ट हो चुका है उसे ऑपोजिट के हिसाब से चले तो best option to go for is 3, fresh, 9 का 3। 10 एल्डर, तो एल्डर का यंग नहीं हो सकता, तो करेक्ट आंसर होंगे यंगर, एल्डर का ऑपोजिट होंगे यंगर, नंबर 4। यहां स्पेलिंग को कंफर्म करने के लिए कहा कि एक पार्ट दे दिया, बाकी के पार्ट जोड़कर एक, अ, रिलेटेड वर्ड बनाओ that has got some kind of meaning. तो बी ओ यू टी दिया है तो इसे बुटीक बनाया जा सकता है। तो बुटीक का मतलब a kind of a shop where we can sell all kind of flowers, uh, toys and all kind of, uh, materials like this. तो बुटीक का स्पेलिंग होता है B O U T I Q U E. तो 11 का करेक्ट आंसर इज 1, बुटीक। 12, ये एक्वेंटेंस है, परिचित व्यक्तियों को कहते हैं, जो आपके परिचित होते हैं वो सारे आपके एक्वेंटेंस होते हैं। तो एक्वेंटेंस में ए के बाद आई चाहिए, एन चाहिए और टेंस की जो बाकी है वो चाहिए। तो इस हिसाब से करेक्ट वर्ड इज नंबर 2, 12 का एक्वेंटेंस, 12 का 2। अब ये है, इसे रीअरेंजमेंट कहते हैं। तो इसका सही उत्तर होंगे doctor Sadao Hoke's house was built on a spot of the Japanese coast. तो करेक्ट आंसर होंगे C, A, D and B. तो करेक्ट आंसर इज 2। 13 का आंसर इज 2।
14 का आंसर है we passed nomads dark tents pitched in splendid isolation, usually with a huge black dog. तो करेक्ट आंसर होंगे B, C, A and D. B, C, A, D. तो correct answer of 14 is 3. For some time, कुछ समय के लिए grandmother continued to wake me up. 15 का करेक्ट आंसर इज 1. अब dash hours later I walked home. तो a few hours later, 16 का correct answer is 4. A few hours later I walked home is the correct answer. I went home, यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट है तो यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट रखना बेहतर होगा। I went home and ate a hearty breakfast. I went home and ate a hearty breakfast. 17 का करेक्ट आंसर होंगे 2. Sadao did not, तो डिड के बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही यूज हो सकता है यानी सी, तो correct answer is 1. Sadao did not see him again until evening. तो correct answer of 18 is 1. He is just a teenager when he died, तो ये इज के जगह वाज कर दो क्योंकि he was just a teenager when he died, यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट है, तो करेक्ट आंसर होंगे 19 का 4. He was just a teenager when he died. This settlement unanimously word का यूज किया है तो it means the verb should always be singular, और वो भी बाय से कमीशन को जोड़ा है which means passive voice, तो करेक्ट आंसर होंगे this settlement was adopted unanimously by the commission. 20 का आंसर होंगे 3. Grandmother could not, could not already है तो नीडंट की और जरूरत नहीं है और बाकी का कोई चांस नहीं है। Grandmother could not help me with my lessons taught at the English school. The correct answer of 21 is number 4. We should, जबकि यहाँ पे मस्ट होता तो बेटर वर्ड होते या तो ought to होते तो बेटर वर्ड होते, शुड तो ठीक है, it's a soft suggestion क्योंकि इनके अलावा कोई ऑप्शन तो बैठेगा नहीं। तो करेक्ट आंसर होंगे 22 का 2, we should obey our parents. Correct answer is 2.
Choose a simple sentence. Simple sentence means one single verb, one single object, subject and gives one single meaning. तो इस हिसाब से द बेस्ट ऑप्शन देखो, you can talk as much as you like. तो इसका मतलब इसमें डबल सेंस है कि आप उतने देर तक बात कर सकते हो जितना आप चाहो, तो इसमें एक एडिशनल सेंस दिखाई दे रहा है। और ही वाज सो टायर्ड यहाँ पे जोड़ा है रिलेटिव प्रोनाउन से, कंजंक्शन से। Youth is the time when से जोड़ा है, तो ये दोनों तो सिंपल का कोई चांस नहीं है, आइदर दिस और दिस, तो ये इसमें डबल सेंस है, लेकिन सिंगल सेंस और सिंपल सेंस अगर किसी सेंटेंस में है, that is at number 4, he confessed his crime, तो 24 का आंसर इज 4, 23 का answer is 4। Choose a complex sentence, तो इसमें से आपको एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस ढूंढना है। Complex means multiple meaning to the sentence. तो देखो, टेल मी योर एड्रेस, इसमें कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। He bought his uncle's library, इसमें भी कोई कॉम्प्लेक्स सेंस नहीं है। If you search his pockets you will find the watch, इसी में एक से अधिक सेंस का मतलब मल्टीपल सेंस दिखाई दे रहा है। The duration of my stay is doubtful, इसमें भी कुछ ज़्यादा, अ, एक्सेसिव या मल्टीपल सेंसेस दिखाई नहीं दे रहा है। तो correct answer of this sentence, uh, question is 2। 24 correct answer is 2। इसमें पूछा है कि which of the sentence is correctly punctuated. तो इस सेंटेंस में थोड़ा सा लॉजिक लग-, लगाना बेटर है कि सबसे पहले तो इन्वर्टेड कॉमा दोनों तरफ होनी चाहिए। तो मैं देख लिया कि इन्वर्टेड कॉमा सेकंड में नहीं है, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ में है, तो सेकंड हट गया। फिर आपकी शुरू का नेम की एम कैपिटल से होना चाहिए, इसलिए 4 हट गया। फिर आपके नाम की शुरुआत, अ, कैपिटल ई से होना चाहिए, एडला विलियमसन, इसलिए correct answer of this sentence is, of this question is number 3, 25 का 3, my name is Edla Williamson, और बाकी के जो है इट्स करेक्ट, 25 का 3। अब इसमें देखो, इसमें एक ट्रिक है क्योंकि एट 8 ओ क्लॉक सर स्माइल द लाइब्रेरियन, तो आ-, 8 बजे, उसके बाद सर जो सेंस है इट्स अ डिफरेंट वे, तो इसके बीच में कॉमा देना जरूरी है और इन्वर्टेड कॉमा के अंदर भी रखना भी जरूरी है, स्माइल द लाइब्रेरियन। इस तरह से बात कहते हुए तो आपके 3 नंबर के ऑप्शन हट जाएगा, और चार नंबर के ऑप्शन, अ, बिना इन्वर्टेड कॉमर्स के कारण हट जाएगा, और दो नंबर में तो कोई इन्वर्टेड की सेंस ही नहीं है तो इसका ये हट जाएगा। तीन नंबर तो क्वेश्चन मार्क आ गया तो वो और भी हटेगा क्योंकि हो ही नहीं सकता। So the correct answer of 26 is number 1। At 8 o'clock sir smile the librarian. तो इस तरह से the correct answer of 26 is 1। इसमें पूछा है कि अप्रोप्रिएट, uh, मीनिंग क्या, uh, प्रेपोजिशन कौन सी आनी चाहिए। तो on one occasion a crew arrived with a television camera, तो 27 का correct answer is 1। He was very fond of, fond is always followed by of, तो he was very fond of hunting tigers, तो 28 का होंगे 4। It was in honor of this last lesson that he had worn the wear, wore, worn. तो worn का अगर सेंस अगर फ्रेजल फॉर्म में यूज करना हो तो वो होता है पुट ऑन। पुट ऑन करने का मतलब होता है कपड़े पहनना, और पुट ऑफ का मतलब होता है कपड़े, अ, लीव आउट करना, छोड़ना। तो, अ, put on his fine Sunday clothes, the correct answer of 29 is 2। फिर she had suddenly come, तो ये कंप्लीट अगर सडनली कम दिया जाता तो बेटर ऑप्शन होता, it should be the correct way of expression, क्योंकि अचानक आ जाने को कौन सा फ्रेजल वर्ब से पूछा जाता है वही पूछा है। तो इसमें सिर्फ कम को अंडरलाइन किया है जबकि सडनली कम करना चाहिए था। Anyways the correct answer is turned up. तो टर्न अप का मतलब होता है अचानक किसी जगह पहुंचना, किसी जगह हाजिर हो जाना। तो that is the right answer is 3। 30 का answer is 3। The crofter was in a hurry. Crofter वो जो दूध निकालते हैं, जिसे हम गवाला भी कहते हैं, जो गाय से दूध निकालते हैं। तो he was in a hurry to milk his cow. यहाँ पे मिल्क इज नॉट नाउन, यहाँ पे वर्ब फॉर्म में यूज हुआ है। तो correct answer to plus main verb की फर्स्ट फॉर्म, इन्फिनेटिव स्ट्रक्चर का यूज करते हुए the crofter was in a hurry to milk his cow. Correct answer is 3, 31 का 3। All we have to fear is fear किसे? उसे। हमें अगर डरना किसी चीज से है तो हमें डरना उस आदमी से है। तो यहाँ पे देखो इटसेल्फ से कोई मतलब नहीं है, माई सेल्फ का यहाँ पे कोई सेंस नहीं है। कहा जाता है कि जब तक हमें ये नहीं पता चलता है कि हम बात किसकी कर रहे हैं तो हमेशा वो थर्ड पर्सन सिंगुलर के हिसाब से यूज होना चाहिए, जो कि हर सेल्फ और हिमसेल्फ में से कोई एक हो सकता है, इटसेल्फ का कोई लेना देना नहीं। और जब तक पुरुष, ए, महिलाओं की कोई सेंस ना दिखाई देता है तब तक हर सेल्फ का यूज आप कर नहीं सकते। इसीलिए the best option to go for 32 is 4।
All we have to fear is fear himself. तो करेक्ट आंसर इज 4। You are neither tiger, तो नीदर के साथ नॉर का कॉम्बिनेशन होता है, तो करेक्ट आंसर ऑफ 33 इज 4, नॉर गन दीवान साहब। तो ये बताते हुए you are neither tiger nor gun दीवान साहब, तो ये कहते हुए करेक्ट आंसर इज 4। Gandhi posted, sorry protested, Gandhi protested, protest हम किसी के खिलाफ करते हैं, तो खिलाफ का सेंस के लिए the best preposition to go for is against. Gandhi protested against the delay, तो करेक्ट आंसर ऑफ 34 इज 2। सुकेतु मेहता जो रहते हैं ब्रुकलिन में, तो यहाँ पे सुकेतु मेहता को हाईलाइट किया है, दैट मीन्स सब्जेक्टिव केस, तो इस जगह the best option to go for is who. Suketu Mehta, who also lives in Brooklyn, joined us for lunch. Correct answer of 35 is 2. Andrew now felt dull and listless. The correct answer of 36 is 1, कि dull and listless यानी बहुत ही बोरिंग, इस तरह के सिचुएशन में हम इस प्रकार के फ्रेजेस यूज करते हैं। Uh, Andrew now felt dull and listless. Correct answer of 36 is 1. Correct spelling पूछा है, which is the word correctly spelled, तो impression word है, तो impression का best answer is 3, 37 का 3 impression. 38 का best spelling is superstitious, तो superstitious का correct spelling is number 2, 38 का number 2 superstitious, अंधविश्वास जिसे हम कहते हैं। 39 के मैच करने के लिए पूछा है और कहा है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन इज नॉट करेक्ट। तो देखो टेरेबल को मतलब पी को 4 से हॉरिबल से जोड़ा है, बिल्कुल सटीक है। क्वाइट को क्यू को 3 से जोड़ा है, साइलेंट, वो भी सटीक है। गार्बेज को लगेज से जोड़ा है जो बिल्कुल गलत है। Garbage is not a luggage, but lack का शॉर्टेज बिल्कुल सटीक है। तो करेक्ट आंसर ऑफ 39 इज 3। करेक्ट आंसर ऑफ 39 इज 3। लास्ट प्रिटी का यानी पी का 3 से जोड़ा है, sorry not pretty, it is petty. Petty का मतलब होता है मामूली, यानी जिसकी वैल्यूएशन बहुत ही कम होते हैं। तो small is the ideal word to use for petty, एकदम करेक्ट है। क्यू का है रिग्रेट, रिग्रेट का मतलब होता है एक से।
<coughs> रिपेंट करना, पश्चाताप जिसे सेंस लेते हैं, बिल्कुल सटीक है। ग्लूमी का मतलब होता है दुखी, उदास, और उसका कॉम्बिनेशन बिठाया फोर से, जो बिल्कुल करेक्ट है, सैड। और हर्ट, चोट पहुंचाना, that is has been connected with number two, like, जो कभी नहीं हो सकता, हर्ट कभी लाइक नहीं हो सकता। तो करेक्ट आंसर फॉर 40 इज 4, तो 40 का हो गया 40। So this is the complete answer for code number 902 LCT for the 12th. So thank you and have a nice day. Take care. Thank you.
नमस्कार विद्यार्थियों, मैं धर्मेंद्र चौधरी, टीम हिंदी। आज अपन ट्वेल्थ क्लास में STSE में जो पेपर लगा था उसका सॉल्यूशन करेंगे। उसमें 40 क्वेश्चन थे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वर्णों में से संयुक्त व्यंजन। क्या पूछ रहा है? संयुक्त व्यंजन पूछ रहा है। तो इसमें संयुक्त व्यंजन कौन सा है? गे। थर्ड क्वेश्चन आंसर सही है। सेकंड, त व स वर्णों का उच्चारण स्थान है कि उन इस वर्णों का उच्चारण स्थान क्या है? उच्चारण स्थान पूछ रहा है तो इसका उच्चारण स्थान है दांत। सेकंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द है। क्या पूछ रहा है? तत्सम शब्द। तत्सम शब्द हो जाएगा गोमय। सेकंड आंसर सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों में से जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। क्या पूछ रहा है? जातिवाचक संज्ञा। तो इसमें जातिवाचक संज्ञा है पक्षी में। नेक्स्ट, जिस संज्ञा शब्द से प्राणियों या वस्तुओं के गुण धर्म, दशा, कार्य, मनोभाव आदि का बोध हो उसे कहते हैं भाववाचक संज्ञा। ठीक है। नेक्स्ट, यह, ये, वह, वे सर्वनाम का भेद है। इसमें कौन सा सर्वनाम है? निश्चयवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट, दो उपवाक्यों के बीच में प्रयुक्त होकर एक उपवाक्य की संज्ञा या सर्वनाम का संबंध दूसरे उपवाक्य के साथ दर्शाने वाले सर्वनाम को कहते हैं संबंधवाचक सर्वनाम। तीसरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनारसी साड़ी, कश्मीरी सेव, बीकानेरी भुजिया किस प्रकार का विशेषण है? गुणवाचक विशेषण। नेक्स्ट, ऐसे शब्द जो सर्वनाम हैं किंतु वाक्य में विशेषण के रूप में प्रयुक्त हो रहे हैं अर्थात संज्ञा की विशेषता प्रकट कर रहे हैं कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सार्वनामिक विशेषण। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से अन प्रत्यय वाला शब्द है। क्या पूछ रहा है? अन प्रत्यय लगा हुआ है। अन प्रत्यय किसमें लगा हुआ है? बेलन। नेक्स्ट, वे प्रत्यय जो धातु अथवा क्रिया के अंत में लगकर नए शब्दों की रचना करते हैं कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? कृत प्रत्यय। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों में से उपसर्ग रहित शब्द है जिसमें उपसर्ग नहीं है। उपसर्ग किसमें नहीं है? चाकू। नेक्स्ट, उन उपसर्ग लगकर बनने वाला शब्द है। उन किसमें लगा है? उन्नासी।
पावक शब्द की सही संधि विच्छेद है। पावक का सही संधि विच्छेद क्या होता है? पो प्लस एक, पहला। नेक्स्ट, अंत प्लस गंतवा संधि विच्छेद का सही संधि शब्द होगा। इसका सही संधि संधि शब्द होगा अंतोगत्वा। सेकंड। नेक्स्ट, निम्नलिखित सामासिक पदों में अव्ययीभाव सामासिक पद है जिसमें अव्ययीभाव सामा अव्ययीभाव है, यह है भरपेट। नेक्स्ट, बाढ़ पीड़ित शब्द का सही समास विग्रह। बाढ़ पीड़ित का सही समास विग्रह क्या होता है? बाढ़ से पीड़ित। सेकंड। नेक्स्ट, श्रद्धा महाविद्यालय जा रही है, श्रद्धा महाविद्यालय जा रही है वाक्य में कारक क्या पूछ रहा है? कारक पूछ रहा है। इस प्रकार कौन सा हो जाएगा? कर्म कारक। नेक्स्ट, निम्नलिखित वाक्यों में संप्रदान कारक युक्त शब्द है। देखो इस क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूज वाला है कि निम्नलिखित वाक्यों में से संप्रदान कारक युक्त है। इसमें अगर देना के हिसाब से देखें तो ये फर्स्ट हो सकता है, बाकी तो किसी में हो ही नहीं रहा है। मुक्ता कर गई, कर्तृवाद कर्ता हो गया, प्रिया पेंसिल से लिखती है, करण हो गया, और मेज पर पुस्तक रखी है, अधिकरण कारक हो गया। तो इसमें पहले में है वो अगर दंड के हिसाब से देखें तो इसमें कर्म कारक हो सकता है, लेकिन इसको मान सकते हैं, बाकी कंफर्म नहीं है, ये संशय वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट, किरण अर्थ को प्रकट करने वाला समूह है। किरण को कौन सा समूह है जो प्रकट कर रहा है? कर, मरीचि, मयूख। थर्ड आंसर राइट होगा इसका। नेक्स्ट, गयन गयनद शब्द का सही अर्थ है, इसका सही अर्थ होता है गज। नेक्स्ट, ई लोक शब्द का सही विलोम, विलोम शब्द पूछा है तो ई लोक हो जाएगा परलोक। नेक्स्ट, लाघव शब्द का सही विलोम, लाघव का हो जाएगा गौरव। नेक्स्ट, रचना के आधार पर वाक्य का भेद है। रचना के आधार पर तीन वाक्य के तीन भेद होते हैं, सरल या साधारण, मिश्र या मिश्रित और संयुक्त। तो इसमें कौन सा हो गया? संयुक्त वाक्य। नेक्स्ट, सीता से मिठाई नहीं खाई जाती, वाक्य में क्रिया किस भाव की प्रधानता है? इसमें हो जाएगा क्रमवाच्य। नेक्स्ट, कुसुम घर पहुंच गई होगी, वाक्य में काल है, इसमें कौन सा काल है? सामान्य भूत। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों में अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, अशुद्ध वर्तनी वाला इसमें हो जाएगा दवाइयां। नेक्स्ट, सर्वनाम संबंधी अशुद्धि वाला वाक्य है, सर्वनाम संबंधी अशुद्धि वाक्य कौन से में है? मैंने कल जयपुर जाना है, ये हो जाएगा। नेक्स्ट, वदन बदन श्रुति संभिन्नार्थक का अर्थ है, इसका हो जाएगा मुख और सर, शरीर। नेक्स्ट, किसी उक्ति को दोहराना वाक्य के लिए एक शब्द है, किसी उक्ति को दोहराना मतलब उसको दोहराते हैं तो पुनरुक्ति हो जाएगा। नेक्स्ट, बहुत प्रिय होना अर्थ को प्रकट करने वाला मुहावरा है, तो बहुत प्रिय में हो जाएगा कलेजे का टुकड़ा होना। नेक्स्ट, कतर ब्योंत करना मुहावरे का अर्थ है, इसका अर्थ हो जाएगा काट छांट करना। नेक्स्ट, सब और कष्ट ही कष्ट होना अर्थ को प्रकट करने वाली लोकोक्ति है, आगे कुएं कुआ पीछे खाई। नेक्स्ट, एके सादे सब सदे सब सादे सब जाए लोकोक्ति का सही अर्थ है, इसका सही अर्थ हो जाएगा एक समय में एक ही कार्य फलदायी होता है। नेक्स्ट, जदपि सुजाति सुलजनी सुबरन सरस सुवृत भूषण बिनु न बिरजाई कविता वनिता मित, इसका अलंकार पूछ रहा है तो इसमें हो जाएगा अनुप्रास अलंकार, इसमें वर्णों की आवृत्ति हो रही है। ठीक है। नेक्स्ट, अलंकार कितने प्रकार के होते हैं? अलंकार तीन प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। नेक्स्ट, किसी के कहे कथन या वाक्य को या किसी रचना के अंश को ज्यों का त्यों प्रस्तुत करना हो तो कथन के आदि और अंत में इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं, वह चिन्ह है, वो कौन सा चिन्ह होता है? उद्धरण चिन्ह। नेक्स्ट, सुभाष चंद्र बोस नहीं रहे अमर हो गए वाक्य में सही विराम चिन्हों का प्रयोग करना, इसमें विराम चिन्हों का प्रयोग करना है तो सुभाष चंद्र बोस नहीं रहे अल्पविराम और अमर हो गए पूर्ण विराम। नेक्स्ट, कवि त्रिलोचन का मूल नाम, कवि त्रिलोचन का मूल नाम था वासुदेव। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित रचनाओं में से कवि रघुवीर सहाय की रचना है, इसमें रघुवीर सहाय की रचना है सीढ़ियों पर धूप में। ये चालीस क्वेश्चन थे, इनका सोल्यूशन अपन ने कर लिया है। धन्यवाद।